ये यात्रा शुरू होगी श्रद्धा से, विश्वास से। पश्चात व्यक्ति उस श्रद्धा से सत्संग में आना प्रारंभ करेगा। सत्संग से आध्यात्मिक ज्ञान मिला तो Bhajan क्रिया में प्रवृत्त हो गए और Bhajan क्रिया के परिणाम स्वरूप चौथी स्टेज आई, वो क्या थी किसी को याद है? अनर्थ निवृत्ति, अंतःकरण की शुद्धि होने लगी। अब इससे आगे चलें, पांचवी सीढ़ी ये है निष्ठा। निष्ठा माने बुद्धि का दृढ़ विश्वास हो गया। पहले विश्वास था लेकिन कमजोर विश्वास था, और बाद में दृढ़ विश्वास हो गया। देखिए, विश्वास एक ऐसा तत्व है जिससे हम यात्रा प्रारंभ करते हैं और जैसे आगे बढ़ते चले जाते हैं विश्वास प्रगाढ़ होता चला जाता और लास्ट में जाके इतना मजबूत हो जाता है। महापुरुषों का विश्वास ऐसा होता है कि आप उनको टस से मस नहीं कर सकते। सारा संसार प्रहलाद को, मीराबाई को कहे तुम गलत हो, मीराबाई अपने विश्वास को नहीं छोड़ेगी। लाख हिरण्यकशिपु प्रयत्न करें, प्रहलाद अपने विश्वास पर अडिग रहेंगे। इसलिए संसार में अनेक तत्व हैं, एक से अधिक एक मजबूत, प्लैटिनम, टाइटेनियम इत्यादि, लेकिन मेरे विचार में सबसे मजबूत वस्तु यदि कोई है वो महापुरुषों का विश्वास है। प्रारंभ में विश्वास इतना मजबूत नहीं होता है, श्रद्धा। हमने जब Kripaluji Maharaj के आश्रम गए तो उनके आज्ञा से अध्ययन प्रारंभ किए शास्त्रों का। उनसे प्रश्न किया कि महाराज जी, ये श्रद्धा शब्द बार बार आता है, इसका मतलब क्या होता है?
उन्होंने कहा, श्रद्धा का मतलब यदि मैं कहूं उठ जाओ, गेट से बाहर चले जाओ और कभी वापस मत आओ, तुम चुपचाप कर लो, मेरे गुरु ने कहा है जरूर इसमें कल्याण होगा। लेकिन उन्होंने कहा इतना बड़ा विश्वास किसी भी साधक में प्रारंभ में नहीं होता, गुरु को भी पता रहता है। जैसे माता पिता जब बच्चे को खड़े होना सिखाते हैं, उनको पता है ये गिरेगा धड़ाम करके, वो निराश नहीं होते, अरे ये तो गिर गया, अब इसके बाद ये कभी उठ ही नहीं पाएगा। उनको पता है कि खड़े होना सीखने में व्यक्ति कई बार गिरेगा, फिर चलना सीखने में पांच कदम चल के गिरेगा, फिर दस कदम चल के गिरेगा, फिर बीस कदम, फिर चलने लग जाएगा, भागने लग जाएगा। और कुछ लोग तो वर्ल्ड कप हॉकी में भी भाग लेने लग गए, इतने योग्य हो गए भागने में। तो इसी प्रकार से ये विश्वास यात्रा में, आध्यात्मिक यात्रा में प्रगाढ़ होता चला जाता। जितना विश्वास प्रगाढ़ होता है उतना ही जीव शरणागति करता। जब विश्वास कमजोर है, जीव सोचता है भगवान की शरण में जाएं, क्या कष्ट उठाएं, अपना टाइम बर्बाद करें, छोड़ो। विश्वास न होने के कारण जीव शरणागति नहीं कर पाता। एक रविंद्रनाथ टैगोर ने गीतांजलि नामक पुस्तक में, जिसके लिए उनको नोबेल पुरस्कार मिला था, उन्होंने एक कविता लिखी। उन्होंने निरूपण किया, एक भिखारी था, जगह जगह जाकर भिक्षाम देही भिक्षाम देही मांगता था। तो एक दिन भिखारी ने दूर में देखा कि राजाओं के राजा का रथ आ रहा है। भिखारी विभोर हो गया, अरे मेरा इतना बड़ा सौभाग्य, मैं आज राजाओं के राजा को देख रहा हूं।
तो मन ही मन हवाई किले बनाने लगा। हो सकता है राजा का रथ इस दिशा में घूम जाए, हो सकता है रथ मेरे पास आ जाए, हो सकता है कि राजाओं का राजा बाहर उतर के मुझसे मांगे, भिखारी तुमको क्या चाहिए? तो मैं मांगूंगा नंबर वन ये चाहिए, गाड़ी बंगला चाहिए, नंबर टू फैक्ट्री चाहिए, नंबर तीन इत्यादि। मन ही मन लिस्ट बनाने लगा। स्वप्न देख रहा था, लेकिन उस दिन उसकी तकदीर अच्छी थी। फैक्ट में राजाओं के राजा का रथ उसी की दिशा में बढ़ने लगा और लास्ट में उसके सामने आकर खड़ा हो गया। उसने कहा, जीवन में कभी मेरा भाग्य इतना अच्छा तो हुआ नहीं, ये जरूर स्वप्न होगा। अपने को उसने चुटकी दी, लेकिन पता लगाया वो तो जागृत है। फैक्ट में राजाओं के राजा खड़े हैं। वो राजा साहब रथ के उतर से उतर कर उसके सामने खड़े रहे तो उसने आंख बंद कर ली। मैंने लिस्ट बनाई थी, नंबर वन मैं ये मांगूंगा, नंबर टू मैं ये मांगूंगा, नंबर थ्री। आंख खोली। वो सोच रहा था राजा कहेंगे, भिखारी क्या चाहिए मांगो, मैं तीन वरदान दूंगा या दस वरदान दूंगा। किंतु राजा साहब ने हाथ सामने कर दी। राजा साहब ने कहा, भिखारी मुझे कुछ दे सकते हो क्या? अब भिखारी ने कहा, ये क्या उल्टी गंगा बह रही, राजाओं के राजा मुझसे मिले और वो मुझे कह रहे हैं मैं कुछ दे सकता हूं। भिखारी की तो बुद्धि उस दिन फेल हो गई, उसको कुछ समझ में नहीं आया ये मामला क्या है। खैर अपने झोले में हाथ डाला, एक अनाज का दाना निकल आया। वो अनाज के दाने को उसने राजाओं के राजा के हाथ में डाल दिया। राजाओं के राजा उसको लेकर और चले गए। और भिखारी सोचता ही रहा, मैं समुद्र के निकट गया फिर भी प्यासा रह गया, ये मामला क्या था। घर जाते हुए सोचता चला गया। जब घर पहुंचा उसने अपने झोले को खोल के देखा वो आश्चर्यचकित हो गया। अंदर एक सोने का दाना था। अब उसको मामला समझ में आया, मैंने राजाओं के राजा को एक अनाज का दाना समर्पित किया, उन्होंने मुझे सोने का दाना बदले में दे दिया। मेरी तो बुद्धि आज फेल हो गई, मैं कैसा कृपण, स्वर्णिम अवसर था, सर्व समर्पण कर देते, सब सोना ही सोना हो जाता। लेकिन बुद्धि फेल हो गई, हम क्यों दें? ऐसे ही जीव को भगवान की शरणागति करनी है। बाधा आती है विश्वास। जीव कहता है, हे भगवान, यदि मैं शरणागत हो गया, आपने कृपा नहीं की तो मेरा क्या होगा? मैं तो न संसार का रहूंगा न भगवान का, इसलिए आप पहले मेरे ऊपर कृपा कर दो, मुझे सब माल टाल मिल जाए, आपका दिव्य ज्ञान, दिव्य दर्शन, दिव्य प्रेम, फिर मैं शरणागति स्पीड में करूंगा, शरणागति का वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दूंगा। लेकिन आपको पहले कृपा करनी होगी मेरे ऊपर, क्योंकि मेरा आप पर विश्वास नहीं है। और भगवान कहते हैं कि अरे जीव, अगर मैंने कृपा कर दी और तुम्हारी बुद्धि तो अंड-बंड है, फिर तुमने शरणागति नहीं की और मुझे अंगूठा दिखाया, मैं क्या करूंगा? इसीलिए तुमको पहले मेरी शरण में आना होगा। तो अब जीव तभी भगवत मार्ग में आगे बढ़ सकता है यदि उसका विश्वास हो, यानी वो विश्वास जितनी मात्रा में होगा उतनी मात्रा में शरणागति होगी, उतनी ही मात्रा में भक्ति बढ़ेगी। तो अब ये जो अनर्थ निवृत्ति थी, इसके बाद अगली कक्षा आई निष्ठा, वो विश्वास दृढ़ हो गया। तो दृढ़ क्यों हो गया पांचवी सीढ़ी में? पहले क्यों दृढ़ नहीं था? क्योंकि पहले यात्रा के प्रारंभ में भगवत अनुभव नहीं था।
वो मान लिया भाई, संतों ने कहा, शास्त्रों ने कहा, एक भगवान है, चलो मान लेते। किंतु जब अनर्थ निवृत्ति होने लगी, अंतःकरण की शुद्धि होने लगी, अब अंतःकरण शुद्धि के परिणाम स्वरूप कुछ कुछ भगवान का एक्सपीरियंस होने लगा, भगवान का अनुभव होने लगा। नारद जी से किसी ने पूछा कि देवर्षि, आपने भक्ति दर्शन लिखा है, ये भक्ति तत्व जिसका आप निरूपण कर रहे हैं, इसका प्रमाण बताइए, भक्ति का प्रमाण क्या है? नारद जी ने लिखा, प्रमाणांतरस्यानपेक्षत्वात् स्वयं प्रमाणत्वात्। भक्ति के लिए कोई बाहर से प्रमाण की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ये भक्ति आपको भीतर से ही प्रमाण दे देगी। क्या प्रमाण? आपको भगवान का आनंद कुछ कुछ मिलना शुरू हो जाएगा। देखिए, जैसे मान लो कोई भूखा है, अब आप कहें स्वामी जी भूख लगी है, मंदिर में कुछ प्रसाद की व्यवस्था है क्या? हम कहें भाई भूख लगी है, इसका प्रमाण दो। आपको भूख लगी है, इसका प्रमाण क्या? अब क्या प्रमाण देंगे? मैं पेट नाप के बताऊं कि भूख लगी? ये तो कोई प्रमाण नहीं। अपनी फीलिंग बता रही है कि भूख लगी है, और भर पेट खा लिया, क्षुधा निवृत्ति हो गई, तो भूख मिट गई। <laughs> स्वामी जी बस बस, अरे और खाओ। नहीं नहीं, भूख मिट गई। प्रमाण दो कि भूख मिट गई। कैसे प्रमाण दे? पेट एक इंच बढ़ गया है तो मिट गई है, और आधा इंच बढ़ा है तो नहीं मिटी। ऐसा कोई भी प्रमाण नहीं है। अपनी फीलिंग ही बताएगी कि क्षुधा निवृत्ति हो गई। इसी प्रकार से जीव की अनादिकालीन भूख है आनंद के लिए, प्रेम के लिए, ज्ञान के लिए। उसी के लिए जीव भटकता चला जा रहा है और कहीं नहीं मिलता।
आप चले जाएं पूरी समुद्र तट को देखें, फिर वापस आए, आनंद में है? <laughs> नहीं साहब, वो तो एक दिन के लिए था, फिर खत्म हो गया। नई बॉलीवुड मूवी रिलीज हुई, आप बड़े चाह के साथ देख के आए, बस आनंद आया, अब जीवन भर आनंदित रहेंगे। हाँ जी, वो तीन घंटे बाद फिर से बोर हो गए। तो वो भूख जीव की मिट नहीं रही है। और जब भक्ति करते करते कुछ मात्रा में अंतःकरण शुद्धि होने लग गई तो भगवान के आनंद का आभास मिलने लग गया। और वो ही प्रमाण है जिससे आपकी श्रद्धा अब प्रगाढ़ हो जाती। देखिए, आप लोग भक्ति में बैठते हैं तो किसी किसी दिन बड़ा मजा आ जाता है। आप जब उठते हैं अपने साधन भक्ति से संतुष्ट होके उठते हैं, आज अच्छे से भजन हुआ। और किसी दिन आप भक्ति करके उठते हैं तो असंतोष रहता है, भाई मजा नहीं आया, हम टाइम तो लगाए किंतु वो उपलब्धि नहीं हुई। यानी आपकी फीलिंग ने बता दिया। जैसे कोई क्रिकेट खेलता है तो क्रिकेट में वो बॉल आती है और बैट से मारा जाता, यदि बैट्समैन उसको बैट पर सही जगह मारे और सही टाइमिंग के साथ मारे तो उसको फीलिंग आ जाती है, हाँ भाई ये शॉट बिल्कुल परफेक्ट रहा, ये बॉल तो बाउंड्री को क्रॉस निश्चित करेगी, देखना नहीं पड़ता। और यदि टाइमिंग में, प्लेसमेंट में गड़बड़ी हो गई तो अपनी फीलिंग बता देती है, भाई ये तो फट्टे के समान रहा, गड़बड़ी हो गई। अर्थात वो अपनी ही फीलिंग हमको प्रमाण दे रही है। तो क्योंकि अब अनर्थ भजन क्रिया करने लगे तो अनर्थ निवृत्ति होने लगी, अंतःकरण शुद्धि अब होने लगी, तो उतनी ही मात्रा में भगवान के आनंद का आभास मिलने लगा, भगवान की उपस्थिति का आभास मिलने लगा, और इन सब चीजों ने आपकी श्रद्धा को प्रगाढ़ कर दिया। देखिए प्रगाढ़ श्रद्धा का एक उदाहरण।
एक नेवी का कप्तान था, नव विवाह हुआ तो अपनी पत्नी को प्रथम बार समुद्री यात्रा में ले जा रहा था। तो समस्या ये हुई कि जब जहाज समुद्र के मध्य में था, भयंकर तूफान खड़ा हो गया। अब पूरा जहाज इधर डगमगाए उधर डगमगाए। ये सुनने में सामान्य लगता, लेकिन अगर आप समुद्री जहाज में हो, समुद्र के मध्य चारों तरफ जल ही जल, तो कितना खतरा रहता लगता है। अब वो जहाज ऐसे ऐसे डगमगाए, सब के सब तो भयभीत हो गए। लेकिन वो नेवी का कप्तान निश्चिंत था। पत्नी बड़ी प्रभावित हुई। पत्नी ने कहा, पतिदेव सब के सब यहां घबराए हुए हैं, लेकिन आप इतने शांत क्यों हैं? वो नेवी के कप्तान ने म्यान से तलवार निकाली और तलवार की धार को पत्नी के सिर पर रखा। उसने कहा कि तुमको डर लग रहा है? पत्नी ने कहा, बिल्कुल भी नहीं। क्यों नहीं लग रहा? ये नंगी तलवार तुम्हारे सिर पर है, तुमको डर नहीं लग रहा? पत्नी ने कहा, पतिदेव, तलवार आपके हाथ में है, आप मेरे हितैषी हैं, मुझे विश्वास है कि आप जो भी करेंगे मेरे भले के लिए करेंगे। तो पति ने कहा, इसी प्रकार से ये जहाज भगवान के हाथ में है और भगवान मेरे हितैषी हैं, इसलिए मुझे भी भरोसा है कि भगवान जो भी करेंगे मेरे भले के लिए ही करेंगे। अगर मुझे जीवित रखना चाहे तो ठीक, मरवाना चाहे तो ठीक, हम मैं उनके हाथों समर्पित हूं। तो ये जो भगवान पर श्रद्धा बढ़ जाती है, ये जो बुद्धि की निष्ठा हो जाती है, ये साधन भक्ति की पांचवी सीढ़ी है। और उसका एक और परिणाम भी सामने आता है। वो परिणाम क्या? कि अब हमारी श्रद्धा, हम भीतर से भगवान को ही अपना आश्रय मानने लग जाते।
एक भरोसो, एक बल, एक आस विश्वास, एक राम घन श्याम हित, चातक तुलसीदास। वरना लोग क्या करते हैं? तमाम देवी देवताओं की भक्ति करते हैं। ये देवी जी का गोला, ये देवा जी का गोला, ये इनका गोला, शनिचर जी का गोला, शनिदेव का गोला। क्यों जी आप इतने सारे की भक्ति क्यों करते हैं? वो ऐसा है कि ढेर सारे दोस्त बना लो, पता नहीं संकट के समय कौन हमारी बात सुन ले। लेकिन श्री कृष्ण ने कहा, भाई देखो ऐसे काम नहीं चलता, तुमको अनन्य भक्ति करनी होगी। अनन्याश्चिंतयन्तो माम ये जनाः पर्युपासते। अगर तुम अनन्य भक्ति करोगे तो तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्, मैं तुम्हारा योगक्षेम वहन करूंगा। तो जब भगवान पर निष्ठा हो गई, अब हमको विश्वास हो गया किसी अन्य की भक्ति करने की आवश्यकता नहीं। एको पुत्रो देवकी पुत्र एवो एकं शास्त्रं देवकी पुत्र गीतम एको मंत्रस्तस्य नामानि यानि कर्माप्येकं तस्य देवस्य सेवा। तो हम लोग जो विभिन्न देवी देवताओं की भक्ति करते हैं, फैक्ट में कोई भी देवता आप तो आपको कुछ देता है, वो अपनी शक्ति से नहीं देता, भगवान से लेकर ही दे सकता। यानी देवता लोग स्वयं निरावलंब हैं। तो फिर देवी देवताओं के पास नहीं, हमें सुप्रीम पावर की शरण में जाना होगा। इसी प्रकार से हमें कई अन्य जगह जाने की आवश्यकता नहीं है। जो सुप्रीम पावर है, जो भगवान है, उनके प्रति हमको अनन्य भक्ति करनी है। अनन्य चेताः सततम यो माम स्मरति नित्यशः तस्याहं सुलभः पार्थ नित्ययुक्तस्य योगिनः। देखिए भगवद गीता में श्री कृष्ण कहते हैं, मैं सुलभ मिलूंगा आसानी से। वैसे तो उन्होंने सर्वत्र ये घोषित किया कि भगवत प्राप्ति करना कठिन है, लेकिन इस श्लोक में आठवें अध्याय के चौदहवें श्लोक में कहते हैं मैं सुलभ मिलूंगा। किसको? जो अनन्य भक्ति करेगा। तो जब हमारी श्रद्धा बढ़ जाती है वो निष्ठा आ जाती है। देखिए पार्वती जी की निष्ठा देखिए, जब योगियों ने उनको बहकाया तो उन्होंने कहा जन्म कोटि लगी रगर हमारी, वरऊं शंभु न तू रहूं कुमारी। हमने अपना मन एक में लगा दिया है, बस इसमें कोई परिवर्तन नहीं होने वाला। तो ये पार्वती जी तो स्वयं सिद्ध हैं, लेकिन ये निष्ठा का एक नमूना आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। तो ये हुई साधन भक्ति, हमारी इस यात्रा की पांचवी सीढ़ी। अब उसके बाद अगला स्टेप ये क्या है? इसको कहते हैं रुचि।